Good morning dear students. Dear students, हमारा इस चैप्टर का चैप्टर थर्ड का कुछ पोर्शन अभी बचा है, लेकिन उसके साथ में हमको एक्सरसाइज भी करते जाना है ताकि हमारा एक्सरसाइज वाला वर्क भी होते जाए और आप, आपका रिटर्न वर्क भी चलते जाए एक जगह और आपका एक्सप्लेनेशन पार्ट भी चलते जाए। ओके, तो आज हम लोग, अ, यहाँ पर tick the correct answers, okay, और फिल इन द ब्लैंक्स, ये दो क्वेश्चंस करेंगे। बट अभी आपको ये दोनों ही क्वेश्चंस आपको बुक में करना है। ओके, बुक में आपको पेंसिल से फिल करना है। ओके, सो आपको कोई भी अभी कॉपी में नहीं राइट करेगा। कॉपी में राइट करने के लिए मैं आपको इंस्ट्रक्शंस दूंगा, बोलूँगा, बट अभी आपको बुक में फिल कर लेना है और इनको याद कर लेना है। ओके, तो अभी मैं इन क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको समझा रहा हूँ, तो सभी को अच्छे से समझना है पहले। ओके, और यदि कोई डाउट रहता है तो आप पूछ सकते हैं। Okay, now we start this. Question number second is tick the correct answers. Okay, आपको जो भी करेक्ट आंसर है उस पर टिक करना है। ओके, तो आपको टिक करने के लिए और फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करने के लिए आपको, अ, पेंसिल का यूज़ करना है, पेन का यूज़ कोई भी नहीं करेगा। Okay, so the question first is the movement of the earth around the sun is known as, मतलब जो पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की गति को क्या कहा जाता है। ओके, आपको पता ही है, बताया भी है। ओके, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो <clears throat> हमारी धरती रहती है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, लगाती है। ओके, तो उस चारों ओर, जब वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है तो उस, वो जो उस चक्कर को हम क्या बोलते हैं। ओके, कुल मिला के क्वेश्चन ये है। ओके, तो वही मैंने आपको, अ, हिंदी में समझाया था कि पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की गति को कहा, क्या कहा जाता है। ओके, या इनमें आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। First one is rotation, second revolution, first rotation, second revolution, third inclination. अब इन तीन में से एक करेक्ट आंसर है। <clears throat> तो आपको पता है मैंने किस चीज के बारे में पढ़ाया है, तो, अ, revolution is the correct answer. Okay, revolution को हम हिंदी में बोलते हैं परिक्रमण। ओके, परिक्रमण इसका करेक्ट आंसर है। Okay, now the question second is direct rays of the sun fall on the equator on. जो सूर्य की जो, अ, सीधी किरणें होती हैं, ओके, वो इक्वेटर पर किस दिन पड़ती हैं? ओके, हम इसको ऐसे बोल सकते हैं, direct rays, direct rays of the sun fall on the equator on, it means that जो सूर्य की जो सीधी किरणें होती हैं वो इक्वेटर पर किस दिन पड़ती हैं। आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, twenty first, twenty one March, twenty first June, okay, twenty second December. तो आपके पास तीन ऑप्शन है, तीन में एक करेक्ट आंसर है। ओके, तो <clears throat> आपको जो करेक्ट आंसर है वो लिखना है। Okay, so the correct answer is twenty first March. Okay, जो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च है वो करेक्ट आंसर है। ओके, तो इस पे आपको टिक कर देना है। Then we will discuss about the third question. Christmas is celebrated in summer. <clears throat> Sorry, Christmas is celebrated in summer in, जो क्रिसमस होती है, ओके, अ, <clears throat> या फिर हम ऐसा बोल सकते हैं कि गर्मी में क्रिसमस का जो, अ, त्योहार है, ओके, वो कहाँ मनाया जाता है। ओके, क्वेश्चन है आपका, गर्मियों में क्रिसमस का जो त्योहार है वो कहाँ पर मनाया जाता है। सो, आपके पास तीन ऑप्शन है, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया। ओके, आपके पास तीन ऑप्शन है, तीन में से एक करेक्ट आंसर है, तो करेक्ट आंसर क्या है? Australia. Okay, it means that Australia में गर्मी के दिनों में क्रिसमस मनाया जाता है। Okay, now next question, cycle of the season is caused due to, जो, अ, अ, मौसम में जो परिवर्तन हो, होता है वो पृथ्वी की किस गति के कारण होता है। ओके, सीजन चेंज होते हैं ना, गर्मी आ गई, फिर उसके बाद बारिश आ जाए, बारिश आ जाएगी, उसके बाद फिर ठंडी आ जाएगी। ओके, तो इस टाइप से ये सीजन्स चेंज होते हैं। ये सीजन्स किस कारण, पृथ्वी की किस गति के कारण चेंज होते हैं। ओके, ऐसे भी मैं आपको समझा सकता हूँ इसको। तो the cycle of the seasons is caused due to, जो, अ, अ, मौसम में जो परिवर्तन होता है वो किसके कारण होता है या पृथ्वी की किस गति के कारण होता है। ओके, तो आपके पास तीन ऑप्शन है, रोटेशन, रिवॉल्यूशन, ग्रेविटेशन। ओके, अब आपके पास तीन में से एक करेक्ट आंसर है। ओके, आपको उस वो करेक्ट आंसर को पहचानना है। मैंने आपको समझाया भी था कि रिवॉल्यूशन के कारण ही पृथ्वी पर जो मौसम होते हैं वो चेंज होते हैं। रिवॉल्यूशन मीन्स जब पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमेगी तो क्या होगा, उसकी जो, अ, दूरी है सूर्य से कमती बढ़ती है। ओके, तो उसके कारण जो सीजन्स होते हैं वो चेंज होते हैं। ओके, Then अब हम अगले क्वेश्चन पे आएँगे, fill in the blanks. Okay, fill in the blanks में देखें आप, a leap year has blank number of days, मतलब एक जो लीप वर्ष होता है उसमें, अ, कितने दिन होते हैं? आपको बताया था मैंने 366। ओके, तो यहाँ पर आपको 366 लिख देना है। ओके, ये फर्स्ट का आंसर है। Okay, then question number second, the daily motion of the earth is, मतलब जो हमारी जो पृथ्वी होती है, पृथ्वी की जो, जो हर दिन जो घूमती है, ओके, उस गति को अपन क्या बोलते हैं? तो correct answer is rotational. Okay, correct answer is rotational. Okay, आप उसको जब रोटेट करती है हमारी जो धरती, ओके, तो आप उसको पृथ्वी की गति को क्या बोलोगे आप? Rotational. Okay, then next question, मैं इन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको राइट करके भी सेंड करूँगा। ओके, तो आप देख लें, वहाँ से भी आप राइट कर सकते हैं डायरेक्टली यहाँ पर answers. Okay, question number third, the earth travels around the sun in blank orbit. जो, जो धरती होती है, जो हमारी पृथ्वी होती है, वो सूर्य के चारों ओर, अ, किस प्रकार के रास्ते में, अ, घूमती है? तो मैंने बताया भी था आपको कि in, uh, the, the earth travels around the sun in a fixed elliptical orbit. Okay, एक फिक्स्ड अंडाकार, अ, रास्ते में घूमती है ना। Okay, then next question, question number D, the sun's rays fall vertically on the tropic of blank on twenty first June. जो सूर्य की जो किरणें होती हैं वो 21 जून को किस रेखा पर सीधी पड़ती हैं? आपके पास मैंने दो रेखाएँ बताई थी, कर्क रेखा और मकर रेखा। ओके, कर्क रेखा को आप क्या बोलते हो? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो इसका आंसर क्या है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कैंसर आएगा यहाँ पर। Okay, then next question, days are shorter during blank seasons. जो, अ, जो दिन होते हैं <clears throat> किस मौसम में छोटे होते हैं? तो आपको पता ही है, अभी वैसे भी वो सीजन चल रहा है, विंटर सीजन, तो दिन बहुत छोटे होते हैं। So the correct answer is winter. Okay, आपको ये दोनों ही क्वेश्चंस बुक में करना है, अभी कॉपी में नहीं करना है। ओके, और इनसे रिलेटेड मैं आपको पीडीएफ भी शेयर कर दूँगा, तो आप वहाँ से देख के इनके आंसर्स को, ये जो ऊपर वाले आंसर्स हैं इनमें आपको टिक कर देना है, जो करेक्ट, जो करेक्ट आंसर है उस पर आपको टिक कर देना है, और जो नीचे वाले जो क्वेश्चंस हैं उनमें आपको जो फिल इन द ब्लैंक्स में जो करेक्ट आंसर आएगा वो यहाँ पर पेंसिल से राइट कर देना है। Okay, so for today thank you for watching this video.